Hello everyone, welcome to my channel Sarika's green garden. दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि हम घर में ही बिना मिट्टी के गेहूँ के ज्वारे यानी व्हीट ग्रास कैसे उगा सकते हैं। दोस्तों, इन्हें उगाना काफ़ी आसान होता है। दोस्तों, यहाँ पर मैंने दो मुट्ठी गेहूँ का इस्तेमाल किया है। दोस्तों, जब भी आप व्हीट ग्रास उगाने के लिए गेहूँ लेते हैं तो पहले उसे अच्छे से साफ़ कर लीजिए। कई बार होता क्या है कि हमारे गेहूँ के अंदर मिट्टी की छोटी छोटी डलियाँ होती हैं और साथ ही थोड़ा बहुत वीट हस्क भी होता है। तो आप इनको बीन कर पहले अच्छे से साफ़ कर ले और उसके बाद गेहूँ को किसी बर्तन के अंदर डालकर गेहूँ को तीन से चार बार अच्छे से धोइए ताकि गेहूँ के ऊपर जो भी गंदगी या धूल मिट्टी चिपकी हुई है वो अच्छे से साफ़ हो जाए। दोस्तों, जब पहली बार हम गेहूँ के अंदर पानी डालते हैं तो पानी का कलर हमें पीला नज़र आता है, क्योंकि गेहूँ के ऊपर जो गंदगी चिपकी हुई होती है वो धीरे धीरे साफ़ हो जाती है। जब पानी आपको बिल्कुल साफ़ नज़र आने लगे तो गेहूँ के एक इंच ऊपर तक आप बर्तन के अंदर पानी भरिए और इस गेहूँ को छोड़ दीजिए 12 से 16 घंटे ऐसे ही भीगने के लिए। 16 घंटे हो जाने के बाद अब हम देखते हैं कि हमारे गेहूँ कैसे हो गए हैं। तो देखिए दोस्तों, गेहूँ ने हल्की हल्की जर्मिनेशन यानी अंकुरित होना शुरू कर दिया है और अब गेहूँ को हम पानी के अंदर से निकाल लेंगे। दोस्तों, अब हमें एक ऐसा कंटेनर चाहिए जिसके अंदर काफ़ी सारे होल हों। तो देखिए, मैंने इस ट्रे को लिया है और इसके अंदर काफ़ी सारे होल मैंने बना लिए हैं। अब इस ट्रे के अंदर मैं इन गेहूँ को अच्छे से फैला लूँगी। दोस्तों, हमें होल वाली ट्रे या कोई बर्तन इसीलिए चाहिए ताकि इसके अंदर पानी स्टोर ना हो और हमारे जो गेहूँ हैं वो गले नहीं। गेहूँ के ऊपर चारों तरफ पानी डालिए ताकि गेहूँ अच्छे से भीग जाए और अपनी ट्रे को रख दीजिए किसी बर्तन के ऊपर ताकि इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। इसके बाद हमें एक रुमाल लेना है, रुमाल को अच्छे से भिगोना है और रुमाल को हल्के हाथ से निचोड़ लेना है। अब इस रुमाल को हम गेहूँ के ऊपर अच्छे से फैलाएंगे ताकि जितने भी गेहूँ हैं वो चारों तरफ से कवर हो जाए और इनके अंदर नमी बनी रहे। दोस्तों, अब हम इस ट्रे को 24 घंटे के लिए ऐसी जगह पर रखेंगे जहां पर इसको सीधी धूप ना मिले, बल्कि उजाला इसको मिलता रहे। और अब 24 घंटे हो चुके हैं और अब हम देखते हैं कि हमारे गेहूं कैसे हो चुके हैं। तो देखिए दोस्तों, काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें मिला है। गेहूं दुगनी स्पीड के साथ जर्मिनेट हो रहे हैं। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा जर्मिनेशन गेहूं के अंदर हो रहा है।
और दूसरी बार भी हमें वही प्रोसेस रिपीट करना है। गेहूँ को अच्छे से पानी से भिगोना है और उसके बाद रुमाल को गीला करना है और गेहूँ के ऊपर अच्छे से फैला देना है। और दोबारा इस ट्रे को हम 24 घंटे के लिए रख देंगे। दोस्तों, अगर रुमाल सूख जाता है तो आप इस रुमाल को दोबारा गीला कर सकते हैं ताकि गेहूँ के अंदर नमी बनी रहे। अब 24 घंटे के बाद हम देखते हैं कि हमें कैसा रिजल्ट मिला है। तो देखिए दोस्तों, व्हीट ग्रास अच्छे से ग्रो होने लगी है। मैं आपको ट्रे को तिरछा करके दिखाती हूँ। आप देखिए कितनी अच्छे से इसकी ग्रोथ शुरू हो गई है। अब हमें इसके ऊपर रुमाल नहीं ढकना है। अब हम फिर से पानी लेंगे और चारों तरफ इसके ऊपर अच्छे से पानी गिराएंगे ताकि अच्छे से भीग जाए और इसको ऐसे ही खुला हम छोड़ देंगे। इसको अब हमें कवर नहीं करना है और एक्स्ट्रा पानी इसका निकाल देना है। दोस्तों, आपको व्हीट ग्रास ग्रो करते समय इस बात का ध्यान रखना है कि आपको कभी भी डायरेक्ट सनलाइट के अंदर अपनी व्हीट ग्रास को नहीं रखना है। और फिर से हम इसको रख देते हैं और दोस्तों देखिए, चार से पाँच दिन के बाद आपको इतना अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। कितनी अच्छी और हेल्दी व्हीट ग्रास हमारी ग्रो हुई है। अब मैं आपको छः से सात दिन बाद का रिजल्ट दिखाऊंगी। देखिए, ये है छः से सात दिन बाद का रिजल्ट। दोस्तों, इसको उगाना काफ़ी आसान होता है और देखिए हर एक गेहूं का दाना हमारा जर्मिनेट हुआ है। दोस्तों, डेली ही आपको इनके अंदर पानी डालना है, ना तो आपको इनको सूखने देना है और ना ही इनको पानी में बिल्कुल डुबो कर रखना है। बस उतना ही पानी दीजिए जितना इनको चाहिए। और दोस्तों, ये है नौ से दस दिन बाद का रिजल्ट। काफ़ी अच्छी रूट्स इसकी बनकर तैयार हुई हैं, यानी हमारी काफ़ी हेल्दी और अच्छी व्हीट ग्रास ग्रो हुई है। दोस्तों, जब एक ग्रास में से दो ग्रास निकल जाती हैं तो समझ जाइए कि हमारी व्हीट ग्रास हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है। आप इसका रस बनाकर, जूस बनाकर पी सकते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने कितना आसान है व्हीट ग्रास ग्रो करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।